तो hello guys, welcome back to our channel. तो गाइस, आसूस ने जस्ट अभी लॉन्च किया है अपना ROG phone 6 series और जैसे हम जानते हैं करंटली आसूस के पास दो फ़ोन की सीरीज़ है। तो पहला है रोग फ़ोन सीरीज़ और दूसरा है zenfone series. तो पिछले साल हमने asus zenfone series में दो फ़ोन देखने को मिला था, zenfone 8 और zenfone 8 flip. तो zenfone 8 एक फ्लैगशिप फ़ोन था और zenfone 8 flip एक नॉर्मल फ्लैगशिप फ़ोन था जिसमें फ्लिप कैमरा दिया गया था। बट इंडिया में हमें ये फ़ोन बहुत लेट देखने को मिला था। तो इस साल हमें zenfone 9 देखने को मिलेगा, पर आसूस ने अनाउंसमेंट डेट अभी नहीं बताया है। बट अभी के लिए zenfone 9 की ऑफिशियल trailer लीक हो चुकी है और फ़ोन की ऑफिशियल trailer से इसकी की फीचर्स और डिज़ाइन भी रिवील हो गई है। तो इस वीडियो में चलिए हम बात करते हैं आसूस के नेक्स्ट फ्लैगशिप zenfone 9 के बारे में। तो सबसे पहले डिज़ाइन की बात करें तो zenfone 8 की तरह ही इस फ़ोन की साइज होने वाली है। तो asus zenfone 9 एक कम्पैक्ट फ़ोन होगी जिसमें हाई एंड स्पेसिफिकेशन दिया जाएगा और डिज़ाइन में इस साल न्यू चेंजेस देखने को मिलेगा। तो पीछे की तरफ डुअल कैमरा दिया गया है जिसमें दोनों ही कैमरा सेंसर बड़ी कैमरा मॉड्यूल में प्लेस्ड किया गया है। आगे फ़ोन की साइड्स फ्लैट दिया गया है। हालांकि यह 2022 की फ्लैगशिप फ़ोन होने वाला है, पर इस फ़ोन में हेडफोन जैक का सपोर्ट नहीं हटाया गया है जो कि टॉप साइड देखने को मिलेगा। साथ ही फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर का सेटअप और फ़ोन IP68 water और डस्ट रेजिस्टेंट होने वाला है। और सामने की तरफ डिस्प्ले में hole punch cutout left corner में दिया गया है। और एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि इसकी फिंगरप्रिंट स्कैनर इस बार साइड में दिया गया है और अंडर डिस्प्ले नहीं देखने को मिलेगा। तो फ़ोन 4 कलर ऑप्शन में अवेलेबल होगी और बैक देखकर लग रहा है कि फ़ोन सॉफ्ट टच फिनिश के साथ आने वाला है। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस ऑफिशियल trailer के हिसाब से asus zenfone 9 में 5.9 इंच की डिस्प्ले होगी जो कि सैमसंग के AMOLED panel के साथ आएगी और साथ ही 120 Hz refresh rate होगी। इसका मतलब डिस्प्ले सेम zenfone 8 की तरह होने वाला है। परफॉर्मेंस के मामले में फ़ोन में स्नैपड्रैगन 8 प्लस Gen 1 की चिपसेट और 4300 mAh की बैटरी दिया गया है। तो दोनों ही zenfone 8 की स्नैपड्रैगन 888 और 4000 mAh से न्यू अपग्रेड के साथ आने वाली है। और फ़ोन में 50 मेगापिक्सल की सोनी IMX766 sensor की प्राइमरी कैमरा दिया गया है जो कि 6x तक की गिम्बल स्टेबलाइजेशन फीचर के साथ आएगी। तो बस यही सारी चीज़ें थी जो कि ऑफिशियल trailer में रिवील किया गया था और आसूस की तरफ से अभी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है, बट ऑफिशियल trailer आ गया है तो अनाउंसमेंट डेट भी जल्द ही रिवील किया जाएगा। तो आपका क्या कहना है इस आसूस के अपकमिंग फ्लैगशिप फ़ोन के बारे में, आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं एक और न्यू फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।